हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही खस्ता, स्पाइसी, चटपटी, मसालेदार उड़द दाल की कचौड़ी। इन कचौड़ियों की खास बात, आप इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरह की कचौड़ी अपने घर में बनाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने छोटी से छोटी ट्रिक एंड टिप्स भी शेयर की हुई हैं। तो मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। Khasta kachori बनाने के लिए हम लेंगे ये उड़द दाल। ये मैंने एक कटोरी लिया है जो कि लगभग 200 ग्राम के आसपास है। अब इसे हम भिगोएंगे। उसके लिए एक इस तरह का बाउल ले लेंगे और उसमें दाल को डालकर इसमें मैंने ये गर्म पानी लिया है। गर्म पानी में दाल भिगोने से ये दो से तीन घंटे में फूलकर तैयार हो जाती है। अगर आप नॉर्मल पानी में दाल को भिगोते हैं तो वो सात से आठ घंटे लग जाते हैं। तो आपके पास जैसा टाइम है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। और देख सकते हैं तीन घंटे हुए हैं और दाल हमारी पूरी तरह से फूल कर तैयार है। इसको मैंने दो से तीन बार अच्छे से पानी से साफ़ कर लिया है। उसके बाद अब इसका हम पूरा पानी निकाल देंगे। तो उसके लिए मैंने ये एक छलनी लिया है, आप कॉटन का कपड़ा भी ले सकते हैं और उसमें इस डालकर सारा पानी इसका निकाल देंगे। अब एक पैन ले लेंगे, फ्लेम को स्लो टू मीडियम रखेंगे। एक चम्मच रिफाइंड ऑयल लेंगे और इस दाल को डालकर हमें इसे पूरा पानी सुखाना है। अगर हम दाल को डायरेक्ट मिक्सी में पीसते हैं तो उसे पीसने में काफ़ी परेशानी होती है, मिक्सी अच्छे से नहीं चलती है। तो अगर हम इस तरह से इसका पानी सुखा देंगे तो हमें दाल पीसने में काफ़ी आसानी होगी। फ्लेम बंद कर देंगे और जब तक दाल ठंडी हो रही है तब तक हम अपना डो लगाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये तीन कटोरी मैदा लिया है, उसमें एक चम्मच नमक ले लेंगे, आधा चम्मच से थोड़ा कम अजवाइन लेंगे। इस तरह से इसको अच्छे से क्रश कर देंगे और इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अब इसमें हम मोयन लगाएंगे। मैंने तीन कटोरी मैदे में आधा कटोरी रिफाइंड ऑयल लिया है, पर मैं अभी पूरा नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा सा ऑयल हम बचा लेंगे और एक बार इस तरह अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर हमें ज़रूरत लगी तो हम पूरा मोयन इसमें डालेंगे। Khasta kachori बनाने के लिए सबसे जो ज़रूरी स्टेप है वो आपका मैदे में मोयन लगाना ही है। तो जब हम मोयन लगाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट मोयन लगाकर तैयार करेंगे। अब जो बचा हुआ ऑयल है उसे भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से दोनों हाथों से हम मिक्स करेंगे। इस तरह से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं मैदे को मैंने कितना अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी मुट्ठी बांधने से ही पता चल रहा है कि मोयन कितना अच्छे से लगा है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा नॉर्मल पानी डालकर इसका सख्त डो लगाकर तैयार करेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे हाथ में और फिर हमें इसमें मैदे को मिक्स करना है। एक साथ पानी बिल्कुल भी नहीं डालें।
थोड़ा थोड़ा इस तरह हाथ में पानी लेते जाएंगे और हमें इस तरह का सख्त डो लगाकर तैयार कर लेना है। डो को हमें ज़्यादा देर गूंथना नहीं है, बस हमें इसे अच्छे से बाइंड कर लेना है। इतने डो को लगाने में आधा गिलास से भी कम पानी लगा है। अब इस डो को हमें ढक कर रखना है। अगर आप इसी में ही रखना चाहते हैं तो प्लास्टिक सीट से किसी अच्छे से इसे कवर कर दें, या तो फिर आप इस तरह का कोई भी प्लास्टिक का डिब्बा ले लें और उसमें डो को रख कर अच्छे से बंद करके रख दें। दाल ठंडी हो चुकी है, अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह एक सूखा ग्राइंडिंग जार लेंगे और सारी दाल को इसमें डालकर हम इसे दरदरा सा ग्राइंड करेंगे। दाल को अभी हमें पूरी तरह से पीसना नहीं है। और इस तरह से एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हमें दाल को इतना ही ग्राइंड करना है। अब दाल को हमें अच्छे से पकाना है तो उसके लिए हम एक पैन ले लेंगे। फ्लेम को स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसमें तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल लेंगे इस तरह से। और ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें जो हमारी दाल है उसे डालकर हम इसे अच्छी महक आने तक स्लो टू मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। इस तरह से चलाते जाएंगे और धीरे धीरे देखेंगे कि दाल का कलर चेंज होने लगा है, इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तब तक हम इसको पका लेंगे। हमारी दाल का कलर चेंज हो चुका है, ये पककर तैयार है। फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसमें हमें मसाले क्या-क्या चाहिए वो देख लेते हैं। दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, दो चम्मच खड़े धनिया, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, थोड़ी सी हींग, नमक स्वाद के अकॉर्डिंग ले लेंगे और एक बार हम इसे दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह का हमें मसाले को ग्राइंड करना है। अब जो दाल है हमारी वो ठंडी हो चुकी है। अब इसी मसालों के साथ हमें दाल को भी ग्राइंड करना है। तो हम सारी दाल को इसमें डाल देंगे और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। एक बार ग्राइंड करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये इस तरह से हल्की सी दरदरी सी है, इसमें दाने दाने हैं। पूरी तरह से दाल को नहीं पीसना है, थोड़े से दाने दाने से रहेंगे, बस हमें दाल को उतना ही पीसना है। डो हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम अपनी कचौड़ियों को भरकर तैयार करेंगे। अब हम छोटी-छोटी लोइयां कट करके तैयार कर लेंगे। इस तरह से इसको गोल करेंगे और थोड़ा सा बेलन से हम इसे इस तरह से फैला लेंगे। अब इसे हाथ में लेंगे और इसमें आधा से भी कम चम्मच हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। ये देखिए इस तरह से।
और इसको इस तरह हाथ से हमें अच्छे से ऊपर उठाते हुए हमें इसे अच्छे से बंद कर देना है और इस तरह से हम इसे अंगूठे से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि इसका बिल्कुल भी जॉइंट ना दिखे। बेलन से हम इसे बिल्कुल हल्के से बेलन लगाएंगे। अगर आप बेलन नहीं लगाना चाहते हो तो आप हाथ से भी इसे प्रेस करके फैला सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा इसे बढ़ाना नहीं है, बस हमें इस तरह की कचौड़ी भरकर तैयार करनी है। और आप देख सकते हैं इसमें बाहर से बिल्कुल भी स्टफिंग नहीं दिख रही है। मैंने ये मीडियम साइज़ की कचौड़ी बनाई है, आप कचौड़ी का साइज़ थोड़ा बड़ा या छोटा रख सकते हैं। अब ये देखिए छः से सात कचौड़ियों को मैंने भरकर तैयार कर लिया है। ऑयल को गर्म करने रख दिया था, ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कचौड़ियों को डाल देंगे। इस टाइम पे हमें फ्लेम को मीडियम रखना है और ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे क्योंकि हमें कचौड़ी पकाने में काफ़ी टाइम लगता है। तो अगर हम ऑयल ज़्यादा लेंगे तो कई सारी कचौड़ियों को डालकर एक साथ पका सकते हैं। और ये देखिए जैसे ही हमने कचौड़ी को इसमें डाला है, थोड़ी देर के बाद ये कितनी अच्छी फूल रही हैं। जब हम एक बार इस तरह से पलट देंगे तब हम फ्लेम को स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम में हम इन्हें धीरे-धीरे इस तरह की कलर आने तक पकाएंगे। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा कचौड़ियों का कलर आ चुका है और ये कितना अच्छी फूली हैं। सारी कचौड़ियों को हम निकाल लेंगे और जो बाकी की बची हुई कचौड़ी हैं उनको भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। कचौड़ियों को जो स्टफिंग है अगर आपकी ज़्यादा है या आप एक साथ ज़्यादा कचौड़ी नहीं बनाना चाहते तो आप उसे एयर टाइट कंटेनर में भरकर पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं और जब दोबारा मन करे तो आप उसे निकालें और बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। मैंने इनको हरे धनिए की दही वाली चटनी के साथ सर्व किया है। आप भी बनाएं और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। Thank you.